वैसे दोस्तों, अभी marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स की मूवीज पे एक तरह से हॉल्ट लगा हुआ है। बहुत सारी मूवीज आगे के लिए पोस्टपोन हो गई है और कुछ मूवी पे अभी भी रिमोटली काम चल रहा है। ऊपर से marvel स्टूडियोज घर के अंदर बैठ के काम कर रहा है, यानी कि आगे की प्लानिंग कैसे हो वो सब प्लान कर रहा है। इसमें दो चीज पॉइंट आते हैं, पहला तो कि कैसे आयरन मैन को marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में लाया जाए और दूसरा जो अभी सुपर हीरो जो करंटली जिंदा है marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में उनको कैसे इस यूनिवर्स का नया चेहरा बनाया जाए। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग 2008 की बात करें, जब marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स चालू हुआ था तब उसका चेहरा था आयरन मैन। आयरन मैन ने इसकी शुरुआत की थी और आयरन मैन ने इसका एंड किया था। फॉर एग्जाम्पल जो इन्फिनिटी सागा था उसे आयरन मैन 1 से लेके एवेंजर्स एंड गेम तक देखा जाता था, जिसमें आयरन मैन ने शुरुआत की थी, फिर आयरन मैन ने अपना सेक्रीफाइस करके दुनिया को बचाया था। लेकिन अब ये प्लानिंग चल रही है कि कैसे आयरन मैन को वापस लाया जाए और स्पाइडरमैन से कनेक्ट किया जाए। अब यहाँ पे स्पाइडरमैन से रिलेटेड एक और अच्छी खबर ये आ रही है कि यहाँ पे स्पाइडरमैन का जो कैरेक्टर है वो सोनी के यूनिवर्स में आ सकता है, ये कंफर्म हो गया है, क्योंकि marvel स्टूडियोज और सोनी पिक्चर्स मिलके एक साथ कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं। और इसका प्रूफ ये है कि सोनी पिक्चर्स ने अभी हाल ही में अपना टाइटल चेंज कर दिया है। पहले सोनी पिक्चर्स का टाइटल था सोनी स्पाइडरवर्स, लेकिन अभी हाल ही में सोनी ने marvel टाइटल भी ऐड कर दी, यानी कि सोनी के यूनिवर्स में और भी marvel कैरेक्टर्स आएंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि स्पाइडरमैन 3 का अगला सिनेरियो क्या होने वाला है और आयरन मैन की क्या बात हो रही है, यानी रॉबर्ट डाउनी जूनियर को नया कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाले हैं कि नहीं। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग वीडियो को कर दीजिए लाइक और कमेंट कीजिए स्पाइडरमैन 3। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं स्पाइडरमैन 3 के टाइटल से। यहाँ पे बहुत लोग कह रहे हैं कि स्पाइडरमैन 3 में होम वर्ड तो जरूर इंट्रोड्यूस होगा। जैसे कि स्पाइडरमैन पार्ट 1 की बात करें तो उसका टाइटल था Spiderman Homecoming, Spiderman part 2 की बात करें तो उसका टाइटल था स्पाइडरमैन फार फ्रॉम होम। इसी तरह स्पाइडरमैन 3 में अगर कोई टाइटल होगा तो वो होगा होम से रिलेटेड, जो कि होगा स्पाइडरमैन होम सिक। ये टाइटल काफी ज्यादा पिच किया जा रहा है, लेकिन अभी तक ये कंफर्म नहीं हुआ है। लेकिन आने वाले महीने में जैसे स्पाइडरमैन 3 पे काम चलेगा, इसका वर्किंग टाइटल के अलावा इसका जो फाइनल टाइटल जो कि मूवी टाइटल है वो भी सामने आ जाएगा। इन सब के अलावा यहाँ पे जो एक और कैरेक्टर है जो कि है डेयर डेविल, उसकी बात चल रही है कि डेयर डेविल स्पाइडरमैन 3 में रहेगा। इससे रिलेटेड जो एक्टर है जो कि डेयर डेविल का रोल प्ले करते थे नेटफ्लिक्स की सीरीज में को अप्रोच किया गया था और उनसे पूछा गया था कि आप स्पाइडरमैन 3 में है क्योंकि आपने डेयर डेविल का रोल प्ले किया था। उन्होंने कहा कि हाँ, अगर स्पाइडरमैन 3 में डेयर डेविल आता है तो वो मैं नहीं हूँ, कोई और एक्टर होगा, और वैसे भी मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है। दोस्तों इसका मतलब आप लोग समझ रहे हैं कि अगर डेयर डेविल फिर से इंट्रोड्यूस होने वाला होगा marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में तो एक नई कास्टिंग के साथ होगा, यानी कि जो पुराना एक्टर जो डेयर डेविल का रोल प्ले किया था वो नहीं आएगा। इसका मतलब ये है कि नेटफ्लिक्स से रिलेटेड जितने भी कैरेक्टर्स थे उनकी फिर से रिकास्टिंग होगी, चाहे बात हो लूक केज की, चाहे बात हो आयरन फिस्ट की। यहाँ पे जेसिका जोन्स है, यहाँ पे किंग पिन है, यहाँ पे पनिशर है। अब यहाँ पे डेयर डेविल के जो एक्टर थे वो बहुत लोग के फेवरेट थे, बहुत लोग चाहते थे वही एक्टर रोल प्ले करे marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में भी, लेकिन अभी तो ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि अगर स्पाइडरमैन के साथ कोई भी ऐसा कैरेक्टर जुड़ता है जो कि पहले ही नेटफ्लिक्स में दिखा दिया गया था, फॉर एग्जाम्पल अगर पनिशर भी आता है स्पाइडरमैन की सीरीज पे तो हो सकता है फिर से एक रिकास्टिंग हो जाए। फ्रैंक कैसल का जो रोल प्ले किया था एक्टर, वो एक्टर को कंसिडर ना किया जाए। इसका मतलब ये है कि अगर इनकी सोलो फिल्म भी आती है तो ओरिजिन स्टोरी भी एकदम अलग से दिखाई जाएगी, यानी कि जो भी स्टोरी लाइन नेटफ्लिक्स में चल रही थी वो एक तरह से पूरी की पूरी रिबूट हो जाएगी। इसलिए अगर किंग पिन भी इंट्रोड्यूस होगा तो एक तरह से अलग तरीके से इंट्रोड्यूस होगा जो कि स्पाइडरमैन का एनिमी बनेगा। साथ ही साथ जो बाकी कैरेक्टर्स है जैसे कि आयरन फिस्ट भी इंट्रोड्यूस होंगे, उनका ओरिजिन शैंगची के साथ कनेक्ट कर दिया जाएगा क्योंकि वो भी एक तरह के एशियन सुपर हीरो है। इन सब के अलावा चलिए बात करते हैं दोस्तों रॉबर्ट डाउनी जूनियर के कॉन्ट्रैक्ट की। यहाँ पे दोस्तों जो रूसो आते रहते हैं Instagram पे और यहाँ पे वो रिवील करते हैं कि वो अभी भी marvel स्टूडियोज के साथ बातचीत कर रहे हैं और यहाँ पे ये रॉबर्ट डाउनी जूनियर सामने आके कमेंट करते हैं कि फैंस जो चाहते हैं वो करवा करेंगे। इसका मतलब यह है कि रॉबर्ट डाउनी जूनियर भी अपना इंटरेस्ट दिखा रहे हैं आयरन मैन के रूप में और यहाँ पे रॉबर्ट डाउनी जूनियर भी marvel स्टूडियोज के साथ अभी भी बात कर रहे हैं कि कौन सी मूवी में उनके आने का पोटेंशियल है और अगर आयरन मैन को लाना है तो किस मेथड से लाना है। उसके अलावा रॉबर्ट डाउनी जूनियर का ये भी कहना है कि वो कॉन्ट्रैक्ट तभी साइन करेंगे, यानी कि वो marvel स्टूडियोज के साथ तभी काम कर सकते हैं जब उस मूवी में टॉम हॉलैंड होगा। और टॉम हॉलैंड से मेरा मतलब है स्पाइडरमैन का। अब स्पाइडरमैन दो तीन फिल्मों में हो सकता है। पहले बात तो करें स्पाइडरमैन 3 की, उसके आगे के पोटेंशियल की बात करें तो स्पाइडरमैन 4 और avengers 5 की। वैसे अभी तो नहीं लग रहा स्पाइडरमैन 3 में रॉबर्ट डाउनी जूनियर हमें दिखाई देंगे क्योंकि इस मूवी की स्क्रिप्ट ऑलरेडी बन चुकी है और अगर रॉबर्ट डाउनी जूनियर का आयरन मैन इस मूवी में होता तो ऑलरेडी हम लोग को एक बड़ी सी हिंट मिल जाती। फॉर एग्जाम्पल इस स्क्रिप्ट में क्रेवन द हंटर, इस स्क्रिप्ट में मिस्टीरियो वापस भी आ रहा है, तो ये सब हिंट हम लोग को बहुत पहले से मिल चुकी है, लेकिन एक भी हिंट हम लोग को आयरन मैन की नहीं मिली। यानी कि स्पाइडरमैन 3 में तो आयरन मैन कभी नहीं दिखाई देने वाला। बात करें avengers 5 की तो avengers 5 में स्पाइडरमैन होगा, लेकिन avengers 5 पे आयरन मैन को कैसे इंट्रोड्यूस किया जाएगा ये एक सोचने वाली बात है, क्योंकि जब भी iron man Marvel cinematic universe में आएगा वो किसी स्पेसिफिक रीजन से आएगा, क्योंकि आयरन मैन के कैरेक्टर ने इतना बड़ा सेक्रीफाइस दे दे तो अचानक से आके प्रकट नहीं हो जाएगा। कोई वैलिड रीजन होना चाहिए उसको वापस लाने का, ताकि फैंस को समझाया जा सके हाँ ये कैरेक्टर किसी रीजन की वजह से आया है। और वैसे भी दोस्तों जब स्पाइडरमैन होम कमिंग में आयरन मैन को दिखाया गया था ट्रेलर के रूप में, तो हम लोग को लग रहा था कि आगे जाके कोई ऐसा सीन आएगा जब आयरन मैन और स्पाइडरमैन एक साथ मिलकर फाइट करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं था। बल्कि जब आखिरी में जो वल्चर की फाइट हुई थी स्पाइडरमैन के साथ, उसमें बस स्पाइडरमैन ही अकेले वल्चर से फाइट कर रहा था, टोनी स्टार्क उसकी हेल्प करने नहीं आया था। इसलिए दोस्तों अब देखना ये होगा कि आयरन मैन और स्पाइडरमैन के मिलने के किस मूवी में ज्यादा चांसेस लग रहे हैं। स्पाइडरमैन 4 में तो नहीं लग सकते क्योंकि स्पाइडरमैन 4 आते आते पीटर पार्कर खुद ही इतना ज्यादा समझदार हो जाएगा कि बाकी जो सिचुएशन है वो अकेले हैंडल कर लेगा। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग बात करें avengers 5 की तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी बनती है आयरन मैन की और स्पाइडरमैन की। हो सकता है avengers 5 में एक ऐसी सिचुएशन आ जाए जिसमें एक ऐसी टेक प्रॉब्लम जो सिर्फ टोनी स्टार्क ही सॉल्व कर पाए। फिर डॉक्टर स्ट्रेंज को किसी रीजन की वजह से मल्टीवर्स से आयरन मैन को उठा के अपनी करंट अर्थ पर आना पड़े, लेकिन वो जो टाइम हो वो बहुत लिमिटेड हो। इससे ये होगा कि टोनी स्टार्क का जो आना है वो जस्टिफाई हो जाएगा और टोनी स्टार्क कुछ समय के लिए स्पाइडरमैन के साथ काम भी कर लेगा। लेकिन जैसे ही टोनी स्टार्क का काम होता है वो अपनी यूनिवर्स में वापस चला जाएगा डॉक्टर स्ट्रेंज की हेल्प से। इससे ऑडियंस एक बार फिर से टोनी स्टार्क को avengers 5 movie में देख लेगी। दोस्तों दूसरा ऑप्शन तब आएगा जब स्पाइडरमैन इंटू स्पाइडरवर्स मूवी आएगी। इस मूवी में जो पीटर पार्कर है वो अलग अलग यूनिवर्स में ट्रैवल करेगा और किसी ऐसे यूनिवर्स में जाएगा जिस यूनिवर्स में टोनी स्टार्क अभी भी जिंदा हो, लेकिन उस टोनी स्टार्क पीटर पार्कर को पर्सनली नहीं जानता होगा। इसमें फिर पीटर पार्कर टोनी स्टार्क को समझाएगा, उससे बात करेगा, उसकी हेल्प लेगा उस यूनिवर्स से दूसरे यूनिवर्स में टेलीपोर्ट होने के लिए। फिर बाद में टोनी स्टार्क उस पीटर पार्कर की हेल्प करके उसे अपने अर्थ पे भेज देगा। क्योंकि दोस्तों जो भी होगा उसमें काफी ज्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि अगर हम लोग बात करें फेज फोर और फेज फाइव की तो इसमें आयरन मैन के आने के कोई चांसेस हम लोग को नहीं दिखाई दे रहे। लेकिन हम लोग अगर बात करें इसके आगे आने वाले फेज की, उस फेज में काफी ज्यादा पोटेंशियल है, क्योंकि Doctor Strange Multiverse of Madness के बाद मल्टीवर्स जब खुल जाएंगे तो फिर marvel स्टूडियोज एक यूनिवर्स की स्टोरी लाइन नहीं पकड़ेगा बल्कि अलग अलग यूनिवर्स की स्टोरी लाइन दिखाएगा। फॉर एग्जाम्पल अभी marvel स्टूडियो प्रेजेंट अर्थ की स्टोरी लाइन दिखा रहा है जो कि एक सिंगल यूनिवर्स है, लेकिन अगर marvel स्टूडियोज को आगे बढ़ना है तो उसे उस यूनिवर्स की स्टोरी लाइन पकड़नी पड़ेगी जिसमें आयरन मैन होगा और वहाँ पे सिविल वॉर टू होगी। आपको याद है दोस्तों सिविल वॉर वन कितनी ज्यादा कमाई की थी। अगर marvel स्टूडियोज को फिर से कुछ यूनिक करना है जैसा कि वो हर बार करता है तो उसे सिविल वॉर टू को ले जाना पड़ेगा और आयरन मैन को फिर से जिंदा करना पड़ेगा किसी ऑल्टरनेट यूनिवर्स में, ताकि Iron Man versus Captain Marvel हो। और दोस्तों क्या आप लोग जानते हैं इस यूनिवर्स में सिर्फ स्पाइडरमैन नहीं रहेगा बल्कि माइल्स मोरालेस जो कि एक ऑल्टरनेट रियलिटी का स्पाइडरमैन वो भी आ जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पे हल्क भी रहेगा और थॉर भी रहेंगे। और यहाँ पे ये देखना होगा कि कौन जीतता है, आयरन मैन की कैप्टन marvel. और दोस्तों जब वैसे ही मल्टीवर्स खुल जाएगा तो ऐसे बहुत सारी पॉसिबिलिटी है जिससे आयरन मैन और स्पाइडरमैन को एक साथ दिखाया जा सके। इन सब के अलावा चलिए दोस्तों बात करते हैं उस इंसिडेंट की जो कभी हुआ नहीं था। याद कीजिए एवेंजर्स एंड गेम का वो सीन जब सारी के सारे फीमेल सुपर हीरोज एक साथ आई थी। यहाँ पे बस एक सुपर हीरो मिसिंग थी जो थी ब्लैक विडो, क्योंकि उसने अपना सेक्रीफाइस कर दिया था। लेकिन जब ये टीम अप चल रहा था, यानी कि जब ये ए फोर्स टीम आ रही थी, तो यहाँ पे टोनी स्टार्क ने ब्लैक विडो के लिए भी एक सूट बनाया था। जी हाँ दोस्तों, एक डिलीटेड कॉन्सेप्ट आर्ट में ब्लैक विडो टोनी स्टार्क जैसा आर्मर पहनी है, लेकिन उसका कलर रेस्क्यू आर्मर से एकदम अलग है। लेकिन अगर हम लोग उसके डिजाइन की बात करें तो एग्जैक्ट रेस्क्यू आर्मर जैसा लग रहा है। यानी कि अगर किसी ऑल्टरनेट रियलिटी में या फिर के किसी ऑल्टरनेट एंडिंग में अगर ब्लैक विडो अभी भी जिंदा होती, ब्लैक विडो आयरन मैन का सूट पहन के लड़ती। आफ्टर ऑल यहाँ पे थेनोस की आर्मी से फाइट हो रही है, कोई ऐसी वैसी आर्मी से नहीं। भले ब्लैक विडो गन्स की यूज कर ले, भले ब्लैक विडो कोई अपनी स्टिक का यूज कर ले, लेकिन इस फाइट में उसे एक आयरन मैन सूट की जरूरत पड़ती पड़ती। हो सकता है सोल स्टोन वाले जो सेक्रीफाइस था वो हॉकाई कर देता, और वैसे भी अगर हॉकाई अपना सेक्रीफाइस करता तो फैंस उतना ज्यादा दुखी नहीं होते जितना ब्लैक विडो की डेथ पे हुए थे। वैसे भी दोस्तों बहुत सारी थ्योरी आती कि ब्लैक विडो अभी भी जिंदा है, जैसे कैप्टन अमेरिका ने सोल स्टोन रखा था, ब्लैक विडो वापस आ गई थी। फिर यहाँ पे जो Black Widow part one movie आ रही है उसमें ब्लैक विडो रियल में है। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि जो ब्लैक विडो मूवी वो प्रीक्वल है। वैसे सोल स्टोन से एक बात याद आती है सामने, यहाँ पे एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर की एक स्क्रिप्ट थी जिसमें सोल स्टोन कैप्टन अमेरिका के पास हुआ करता था, लेकिन वो स्क्रिप्ट कैंसिल हो गई। फिर यहाँ पे सोल स्टोन को दूसरी जगह रख दिया गया, यानी कि एक दूसरे प्लेनेट पर रख दिया गया था। वैसे ये स्क्रिप्ट काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग थी, क्योंकि अगर थेनोस आता आखिरी में सोल स्टोन लेने तो पहले वो कैप्टन अमेरिका से सोल स्टोन लेता, फिर बाद में विजन से माइंड स्टोन लेता, जो कि देखने में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होता। लेकिन ये स्क्रिप्ट को इसलिए हटा दिया गया क्योंकि यहाँ पे लोग एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे थे कि कैप्टन अमेरिका के पास सोल स्टोन आया कैसे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो कॉमिक बुक में अगर हम लोग बात करें तो सोल स्टोन एडम वॉरलॉक के पास हुआ करता था, लेकिन Guardians of the Galaxy volume two में सिर्फ इसका पोस्ट क्रेडिट सीन में एक झलक दिखाया गया था। एडम वॉरलॉक अभी तक पैदा नहीं हुआ था, इसलिए यहाँ पे सोल स्टोन किसी प्लेनेट पे रेफर कर दिया गया। और शायद यही रीजन था कि मेकर्स को सोल स्टोन कैप्टन अमेरिका के पास रखना कुछ ठीक न लगा। बहुत लोग ये भी अज्यूम कर रहे थे कि सोल स्टोन की लोकेशन वकांडा में है, लेकिन वकांडा में नहीं मिला। बहुत लोग का ये कहना था कि सोल स्टोन हेमडाल के पास है। इतनी सारी थ्योरी आई, लेकिन सोल स्टोन मिला कहाँ? वोरमीर पे। नहीं दोस्तों, इसका मतलब ये है कि स्टोरी लाइन काफी ज्यादा चेंज हुई है। इसमें ये हुआ कि ब्लैक विडो को जिंदा नहीं किया जाए, बल्कि हॉकाई को बचा के उसकी टीवी सीरीज लाया जाए और ब्लैक विडो की एक प्रीक्वल मूवी दिखा के ब्लैक विडो को हटा दिया जाए। खैर जो हुआ सो हुआ, अब हम लोग कर भी क्या सकते हैं, फिलहाल हम लोग को आगे का देखना है। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपके क्या व्यूज है इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यूज जरूर कमेंट कीजिएगा। और दोस्तों अगर आप ऐसी unique super hero content enjoy करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। Thank you for watching.